क्या क्रिती यादों से परेशान हो गए हैं खेसारी लाल यादों जी हां क्रिती यादों के सवालों से परेशान हो गए हैं खेसारी लाल यादों क्रिती यादों खेसारी लाल यादों से हर वो कॉंट्रुवर्सी के सवाल करती हैं जो की उनके लाइफ पर इस वक्त चल रही है जी हां आए दिन कॉंट्रोवर्सी के चलते खेसारी लाल यादो मेडिया की हेडलाइन बने रहते हैं जिससे कई इंट्रिव्यूज में तो खेसारी ने खुद कहा है कि वो अब इन सब चीजों से इतने परेशान हो चुके हैं कि वो सोचते हैं कि किसी तरह ये सारी चीजे उनका पीछा छोड़ दे वो कुछ कहते हैं उसकी कॉंट्रोवर्सी हो जाती है कुछ करते हैं उसकी कॉंट्रोवर्सी हो जाती है वो कहना कुछ और चाहते हैं लोग समस्ते कुछ और है वो करना कुछ और चाहते हैं होता कुछ औ रहा है कि अब उनके बच्चे बड़े हो रहे हैं वो उनसे सवाल करते हैं कि पापा आप लगातार कॉंट्रोवर्सी में क्यों पढ़ते हैं और ये सारी चीजे खेसारी लाल यादों को बदस्तूर परिशान कर रही है क्योंकि उनकी बेटी कृती बहुत ही टैलेंटेड है औ और मीडिया में हो रही सारी इंफॉर्मेशन वो रखती हैं जिससे खेसारी के साथ हो रही सारी कॉंट्रोवर्सी उन्हें पता रहती है और खेसारी को उनसारी कॉंट्रोवर्सी का जवाब उन्हें देना पड़ता है यकीनन ये किसी पिता के लिए बहुत ही मुश्किल भर वक्त होता है जब उन्हें अपने बच्चों के सामने सवाल और जवाब के लिए खड़ा होना पड़ता है हम तो खेसारी लाल यादों से जुड़े उन लोगों को बस इतनी ही नसिहत देना चाहते हैं कि खेसारी लाल यादो अगर जनता को पसंद नहीं होते तो उन्हें लोग इतना प्यार नहीं देते उन्हें लोग इतना पसंद नहीं करते उन्हें लोग अपने सिर आखों पर नहीं बिठाते या उनकी फिल्में देखने लोग जाया नहीं करते तो किसी भी स्टार्ज़ को लेकर इतनी कॉंट्रोवर्सी क्रियेट करना गलत बात है यहां हम जरूर कहना चाहेंगे कि खेसारी बहुत सुल्जे हुए पिता है और उनकी बेटी बहुत समझ दार बेटी क्योंकि खेसारी के उपर जैसे ही कोई कॉंट्रोवर्सी आती है तो अपनी बेटी अगर उनकी बेटी के पास इसकी खबर है तो उसे आराम से और समझदारी से बैठ के समझा देते हैं और वो समझ जाती है और कही न कहीं कृती अब यूस्टरी हो चुकी है कि उनके पापा अ आप बिल्कुल नहीं